हेलो दोस्तों, welcome back once again on Awaken Brains. दोस्तों एक बारी फिर से आप सबका Awaken Brains पर मैं welcome करता हूं, स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में एक बहुत बड़े अपडेट के साथ। दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे होंगे डेली एक्सेलशियर का न्यूज़पेपर, उसका ये फ्रंट पेज है और आज ही की ये न्यूज है सितंबर 30 2022, दिन है फ्राइडे का, और यहां पे फ्रंट पेज पे ये हेडलाइंस पर आप नजर दौड़ा सकते हैं। जी हां, panchayat accounts assistant paper 2 was leaked, rupees 4 crore deal was struck for forester exam. देख सकते हैं आप किस तरह से स्कैमर्स यहां पे इंडल्ज हो चुके हैं जम्मू कश्मीर की रिक्रूटमेंट जो गवर्नमेंट की होती है उसके अंदर। और OMR sheets were also replaced in SSB, यानी कि jkssb के अंदर रिप्लेस किया गया था ओएमआर शीट्स को। टॉप 3 ऑफिशियल्स अंडर स्कैनर। तो ये कंप्लीट डिटेल में यहां पे बात होगी दोस्तों, पूरी डिटेल में आपके साथ यहां पे डिस्कस करूंगा कि क्या इस खबर के बारे में डेली एक्सेलशियर ने लिखा है, और आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ शुरू से लेकर लास्ट तक। चैनल पर अगर आप नए हैं, इसी तरह के अपडेट्स को देखने के लिए इस चैनल को जरूर सपोर्ट करें, सब्सक्राइब का बटन प्रेस करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर लेटेस्ट अपडेट इसी तरह से आप तक पहुंचता रहे। जॉब रिलेटेड अपडेट हो, एजुकेशनल वीडियोस हो, एजुकेशनल कंटेंट हो, कुछ भी हो जो आपसे जुड़ा होगा वो आपको यहां पे इस चैनल पर मिल जाएगा। तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट में अपना फीडबैक भी देना ना भूलिएगा। चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहां पे सबसे पहली हेडलाइंस जो है आज की ये देखने को मिल रही है कि panchayat accounts assistant paper 2 was leaked, rupees 4 crore deal was struck for forester exam. कितनी बड़ी बात है ये, यहां पे क्या ट्रस्ट रहेगा अब कैंडिडेट्स को jkssb पर, और जो रिक्रूटिंग एजेंसी हमारी वन एंड ओनली एजेंसी जो jkssb है, जो नॉन गैजेटेड रिक्रूटमेंट्स करवाती है यहां पे गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, क्या उस पर ट्रस्ट बना रहेगा? ये सबसे बड़ा सवाल है। यहां पे देख सकते हैं आप ओएमआर शीट्स जो है वो रिप्लेस की गई थी jkssb के अंदर जाकर, और टॉप 3 ऑफिशियल्स अंडर स्कैनर है। यहां पे संजीव पारगल जी ये न्यूज हमें देते हुए यहां पे आप देख सकते हैं, कंप्लीट मैं पढ़ूंगा इस न्यूज को, आप बने रहिएगा। यहां पे जम्मू से ये न्यूज आती है 29 सितंबर। In a sensational revelation, it has surfaced during investigations by Central Bureau of जो इसको इन्वेस्टिगेट कर रहा था इस केस को, जो पेपर लीक के मामले आप सब जानते हैं, जम्मू कश्मीर पुलिस सब इंस्पेक्टर का पेपर और उसके बाद जम्मू कश्मीर फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का पेपर और जम्मू कश्मीर जेई सिविल्स का पेपर, ये तीनों ऑलरेडी जो है वो कैंसिल हो चुके हैं, इनकी नई डेट्स आना बाकी है। और आज ये बहुत बड़ा अपडेट फिर आपके सामने आ रहा है। और जो अभी एग्जाम हुआ ही नहीं है, जिसके अभी एप्लीकेशन फॉर्म्स अभी अभी डेट खत्म हुई है, लगे हैं, उसकी डील भी ऑलरेडी चार करोड़ रुपए इंडियन करेंसी के हिसाब से वो डील सेट कर ली गई थी। तो कितना बड़ा ये जो आरोप है और कितना बड़ा ये स्कैम है, यहां पे आप देख सकते हैं। तो सीबीआई जो इन्वेस्टिगेट कर रही है that not only the exams were leaked in the connivance with JKSSB previously been but even OMR sheets had also been replaced in lieu of money while question paper of panchayat accounts assistant, जिनके कैंडिडेट्स हमारे बहुत सारे दोस्त लग भी गए हैं, जॉब्स कर रहे हैं, उसके अंदर भी जो है क्वेश्चन पेपर्स जो है वो लीक हुए थे, had also been leaked and a deal of rupees four crore was struck between paper leaker of Haryana and Jammu based scamster for upcoming examination of forester. तो Forester की पोस्टें पहले ही इतने मरहलों से गुजरकर मुश्किल से यहां पे पहुंची थी कि अब एग्जाम उसके आएंगे, नोटिफिकेशन निकली, इस इतने सालों के बाद ये पेपर होने वाला था, इस पर भी पहले स्कैमर्स की नजर और चार करोड़ रुपए इंडियन करेंसी की डील जो है उसको भी सेट कर लिया गया था हरियाणा और जम्मू बेस्ड स्कैमर के बीच में। तो details gathered by the Excelsior revealed that three senior ranking officer of SSB यानी Jkssb के दो पहले ही कहा जा रहे हैं, two now shifted from board were involved in replacing OMR sheets in exam. एक तो इन्होंने इतना बड़ा ये जो धांधली की कि ओएमआर शीट्स को Jammu Kashmir service selection board के अंदर से बदला। So far replacement of twenty nine twenty eight OMR sheets अभी तक बताया जा रहा है जो जो है वो चेंज की गई हैं, रिप्लेस की गई हैं। Scamsters even sold question paper of Haryana, Haryana board के, हरियाणा के पेपर, हरियाणा स्टेट के रिक्रूटमेंट के पेपर भी जम्मू से बिके, इतना बड़ा नेक्सस है ये। तो शीट्स जो यहाँ पे 28 OMR sheets have been noticed and more sheets are being scrutinized to see how deep the roots of sheets replacing scam were in JKSSB। यानी कि आप पेपर दे देते हो, आपका पेपर खराब हुआ नहीं हुआ, क्या हुआ क्या नहीं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारा कुछ इंतजाम Jkssb अंदर से कर लेगी, वो ओएमआर शीट्स बदल लेगी। लेकिन सीबीआई तो सीबीआई है, वहां पे इन्विजिलेटर्स के साइन जो है उनको मैच करवाया गया सेंटर के सभी शीटों के साथ, तो वो स्कैमर्स दूर से ही दिख गए जिनकी जो स्कै, स्कै, जो सिग्नेचर जो है वो मैच नहीं हुआ ओएमआर शीट पे, तो इस तरह से पकड़ा गया है। तो यहां पे आप देख सकते हैं।
तो शीटें जो हैं वो रिप्लेस की गई हैं और उसके बाद change of OMR sheets was detected as a signature of the invigilators in the centre of exam didn't match on the OMR sheet available with the SSB. तो बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा सबक है। आगे आने वाले एग्जाम्स में भी आप इन्विजिलेटर का साइन जरूर जो है वो करवाएं और इन्विजिलेटर्स का साइन जो है आप देखें कि क्या हर एक शीट पे हो रहा है, और उसके बाद वहां से तो आपको भी ध्यान रखना होगा कि इन्विजिलेटर का साइन कितना मैटर करता है आपकी ओएमआर शीट के ऊपर ऊपर। फिर this clearly means that OMR sheet signed by the invigilators after completion of the paper at examination center were replaced and someone else signed for the invigilator, hoping that it will never be detected as none in the SSB earlier anticipated the government and CBI crack down on the board, source said. मतलब ये एक्सपेक्ट नहीं किया गया था कि कभी ओएमआर शीट्स के साइन भी चेक किए जाएंगे। Jkssb के उन ऑफिशियल्स के गुमान में भी ये बात नहीं थी, लेकिन सीबीआई तो सीबीआई है, उन्होंने ओएमआर शीट्स मंगवाई, उस सेंटर की मंगवाई, उन सब की मंगवाई और फिर उन सिग्नेचर्स को चेक किया गया, इन्विजिलेटर्स की सिग्नेचर्स को बारीकी से चेक किया गया और वहां पे jkssb के होश उड़ गए, उन ऑफिशियल्स के होश उड़ गए और यहां पे चोरी स्कैम पकड़ा गया। It appeared that OMR sheets were written by the candidates afresh with correct answers after the exam and submitted to JKSSB under a nexus in lieu of the cash. तो यहां पे कॉलम नंबर 2 पर जाएंगे, लेकिन यहां पे बताया जा रहा है कि कैंडिडेट्स को बाद में ओएमआर शीट्स भरने को कहा, उन्होंने वो बाद में भर के एग्जाम खत्म होने के बाद आराम से 2-4 दिन के बाद वो भरी और फिर पहुंचा कर दी jkssb को। और jkssb ने उन ऑफिशियल्स ने बड़े चालाकी से, सारा jkssb पे यहां पे कोई ब्लेम नहीं कर रहा है, उनके ऑफिशियल्स जो सेलेक्टेड कुछ ऑफिशियल्स हैं जो करप्ट हैं, jkssb के अंदर सारे करप्ट नहीं हो सकते, ये क्लियर है। मैं फिर कह रहा हूं यहां पे न्यूज है कि टॉप 3 ऑफिशियल्स जिन्होंने ये गड़बड़ की होगी उनके नाम भी जल्दी आ जाएंगे। अब नेक्स्ट पेज पे यहां पे देख सकते हैं आप, ओएमआर शीट्स को जब ये बदला गया, बाद में बदला गया, एग्जाम होने के बाद बदला गया, और फिर बाद में इन्विजिलेटर्स जो उनके अपने करप्टेड इन्विजिलेटर्स बने होंगे उन्होंने उन पर साइन किया और फिर उनको उन्हीं शीट्स के अंदर घुसा दिया ताकि किसी को पता भी ना चले। तो क्या है पैसे का खेल और किस तरह से नौकरियां ली जाती हैं आज के जमाने में भी, 2022 में भी इस तरह के स्कैम्स। और सीबीआई के लिए शाबाशी कि उन्होंने इनका, इनको नंगा किया है पूरी देश के सामने, पूरे स्टेट के सामने, यूनियन टेरिटरी के सामने, और खासकर उन कैंडिडेट्स के सामने जिनका दिल टूट गया, जिनकी जो जिंदगियां जो है बर्बाद हो रही थी और वो अब शायद बच जाएं। अब देखते हैं आगे, फिलहाल तो ये न्यूज मैं पूरी कर लूं। OMR sheets were also replaced in SSB Top 3 officials under scam scanner. तो यहां से आगे देखें, sources said that invigilators will shortly call on sitting members and two then officials who were shunted out of the SSB after paper leak scam as their involvement surfaced in changing of OMR sheets. यहां तक क्लियर हो गया। फिर ये कह रहा है कि possibility, possibility of change of more OMR sheets in the past is also not ruled out as some of the officials remained posted in the SSB for a long time till the government decided to remove all of them, expecting the incumbent chairman as no exam was held during his tenure. तो यहाँ पे वो ये सब तब तक करते रहे जब तक ना एग्जाम, अ, क्योंकि हो नहीं रहे थे और वो ऑफिशियल्स को ट्रांसफर किया नहीं गया था, तो वहां पे वो अपना जो नंगा नाच है वो करते रहे jkssb के अंदर और खिलवाड़ उन सारे कैंडिडेट्स के साथ करते रहे, फ्यूचर्स के साथ करते रहे, उन सपनों को, उन, उन ख्वाहिशों को मारते रहे और जो मेहनती बच्चे हैं उनके गले जो है वो घोटते रहे। ये तीन officials, corrupt officials. Nothing that, uh, noting that exam of not only sub-inspectors in Jammu and Kashmir police, finance, financial accounts assistant and JE civil were, uh, leaked by the scamster, which have since been cancelled by the Lieutenant Governor Manoj Sinha ji ने इन तीनों को कैंसिल तो किया, इन तीनों के नेक्सस के बाद और बात जो सामने आई, but in the past the question paper of the panchayat accounts assistant were also leaked, ये भी सीबीआई कह रही है। तो यहां से आपको पता चल सकता है कि वो कब से इस प्लान में जुटे हुए थे और पैसे बना रहे थे। Even the deal had also been struck for rupees 4 crore between paper leaker of the Rewari, uh, Mahendragarh and other place of Haryana and scamsters of Jammu. यहाँ पे आप देख सकते हैं, uh, आप यहाँ पे, uh, Jammu mostly based in the part of Akhnoor for leaking the upcoming question papers. और उसके बाद amount was to be paid by Jammu scamster to their associates in Haryana. और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसके बाद आ, यहाँ पे amount were also paid by the Jammu scamster to the associates in Haryana and all those associates were with leaking of the question paper after collecting collection from candidates of Jammu and Kashmir. Source said investigation revealed, क्या कहती है कि leakage of paper was mostly confined to Jammu region as all those engaging in leak the paper were based in Akhnoor, इसलिए ये जम्मू बेस्ड ही नेक्सस रहा, कश्मीर तक नहीं पहुंच पाया। खोड़, प-, पलावाला, कानाचक एंड सम अदर एरियाज में ही ये पेपर, अ, जो है घूमता रहा, इसके स्कैम्स चलते रहे। Significantly the Racketster were, uh, were not only active in Jammu, but they had also leaked a question paper of Haryana with the help of CRPF constable the then posted in Gangyal. However, since the question paper was found on WhatsApp before conduct of exam, the paper was subsequently cancelled there. ये हरियाणा की न्यूज आ रही कि वहां पे पता चल गया कि व्हाट्सएप पे पेपर लीक हो रहा है तो एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया एग्जाम होने से पहले ही। लेकिन हरियाणा में भी इनकी जड़ें मजबूत हो चुकी थी स्कैम करने की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं खाली जम्मू में ही नहीं हरियाणा में भी इनने पेपर लीक करवाया, इतना बड़ा nexus. The examination conducting agency Merit Track of Bengaluru is under cult right clout right from the beginning. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, uh, beginning as it was conducting the SSB examination for the last about 7 years. तो ऊपर वाला ही जाने अब क्या-क्या हुआ होगा। Investigators have found during investigation that at the time of allotment of work, merit track was one point L two, sorry, merit track was L2, but the then authorities allotted the work to it, it ignoring L1. The investigation agency, as per the source, is gathering evidence before making more arrest in the scam, and the possibility of the arrest of former SSB official is also not ruled out. यहाँ पे अभी तक ये रूल आउट नहीं किया गया कि उनकी पॉसिबिलिटी है अरेस्ट होने की या नहीं है, लेकिन 8 persons including government teacher, 2 police constable and 1 former CRPF jawan have so far been arrested by CBI in connection with the scam. 3 of them have been sent to jail while 5 other are still in CBI custody facing interrogations. It may be mentioned here that the leakage of the paper, question paper of sub-inspector in Jammu and Kashmir police was detected first, followed by finance accounts assistant and JE civil. All the government, uh, all these 3 exams were cancelled by the government. यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि it may be mentioned here that the leakage of question paper जैसे sub inspector of Jammu and Kashmir was detected first और उसके बाद followed by finance account assistant, ये आपको भी पता है, फिर जेई का, ये तीनों down the line paper cancel हुए। ऑल दो सिलेक्टर्स जो इसमें मेरिट में थे, बच्चे बड़ा, अ, चिल्लाते रहे कि हमारा मेरिट है, हमारा मेरिट है। ये पॉसिबल नहीं होता कि जब किसी में चीटिंग हो जाए तो उस चीटिंग की जड़ें कहाँ तक जा सकती हैं, उसको ट्रैक करना मुश्किल है, इसलिए सारा का सारा पेपर कैंसिल करना ही इसका नतीजा था, बेस्ट इलाज था और गवर्नमेंट ने अच्छा किया। और all these 3 exams were cancelled by the government and will be held now in October, ये यहाँ पे रिपोर्ट आ रही है। Meanwhile chief judicial magistrate CJM Jammu Amarjeet Singh Langah, यहाँ पे बहुत बड़ी news today, granted 7 days police remand of 3 accused and 3 days remand of two other, two others in much, uh, publicized SI paper leak scam.
तो यहाँ जो chief judicial magistrate CJM Jammu है इस वक्त अमरजीत सिंह लंगे, बहुत अच्छे तरीके से हम इन्हें जानते हैं, यहाँ पे मैं रिवील नहीं कर सकता, लेकिन Rakesh Kumar son of Shyam Lal of Mawa Brahmana Kewal Krishna son of Tarsem Lal of Chaudhariyan Wala Khod and Ashwani Kumar son of Mela Ram of Kachrail Khod have been remanded to 7 days police custody, while as Yatin Yadav son of Desh Raj of Rewari and Anil Kumar son of Om Prakash of Mahendragarh Haryana have been remanded to 3 days custody. Court observed having regard to this to the investigation carried out or out so far and considering the stage of investigation, a case for grant of further police remand in respect of accused is made out by the investigating agency. Accordingly, accused are remanded to further police custody. This is all about what we are hearing. और यहाँ पे हम जो देख रहे हैं ये डेली एक्सेलशियर ने आज बड़े-बड़े अक्षरों में हेडलाइंस में हमें बता दिया है कि पेपर जो पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का था वो भी लीक हुआ था और कहाँ तक जड़ें गई होंगी इसकी मेरिट ट्रैक की कोई पता नहीं है। Jkssb के अंदर के ऑफिशियल्स मिले हुए थे। 4 करोड़ की डील जो है Forester एग्जाम के लिए सेट हो चुकी थी। ओएमआर शीट्स अंदर से बदले गए थे, एग्जाम देने के बाद बदले गए थे और बाद में कैंडिडेट्स ने लिखकर उन पेपर्स को सबमिट किया और इन्विजिलेटर्स के साइन मैच ना होने के कारण इन्हें यहाँ पे शक हुआ और वो सही, सही निकला। तो ये न्यूज़ है। I hope कि आप ये न्यूज़ देख रहे होंगे, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। डेली एक्सेलशियर पर ये न्यूज़ आई है। तो दोस्तों आगे jkssb को किस तरह से कसा जाएगा, किस तरह से ये ऑनेस्ट ऑर्गेनाइजेशन बनेगी, किस तरह से ये रिक्रूटमेंट सही तरीके से न्यूट्रल वे में ऑनेस्ट तरीके से कर पाएगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। मुझे तो लगता है अक्टूबर में भी पेपर नहीं होना चाहिए जब तक ना इस चीज़ की क्लियरिटी आए कि अंदर से सिस्टम को पूरा एक्सरे किया जाए, सही किया जाए, साफ और शफाफ किया जाए, ताकि ट्रस्ट इन पर बना रहे, बरकरार रहे और फिर ये इस लायक बने कि ये पेपर करवा सके। अभी अक्टूबर का महीना कल से शुरू होने वाला है और यहाँ पे अक्टूबर में पेपर करवाया जाएगा। अंदर से इसको पूरा जब तक वॉश नहीं किया जाएगा और इस माइंडसेट को क्रिएट नहीं किया जाएगा कि पेपर जब भी होगा कड़ी निगरानी में होगा और ऑनेस्ट तरीके से होगा, तब तक मुझे लगता है कि रिक्रूटमेंट भी नहीं करवानी चाहिए जब तक ना पूरे सिस्टम को साफ किया जाए। जिस तरह से यूपीएससी लेवल में पेपर होते हैं इसी तरह से यहाँ पे भी पेपर्स हों और एसएससी लेवल पर पेपर होते हैं यहाँ पे भी हों, और बिल्कुल कैंडिडेट्स के मन में कोई भी शक 0.01% का भी ना रहे, पेपर फिर होने चाहिए। तो यही न्यूज़ मैं आपको दे रहा था डेली एक्सेलशियर की तरफ से जो आई है आज न्यूज़, ओएमआर शीट्स के बारे में जो बताया गया, पंचायत अकाउंट असिस्टेंट के बारे में बताया गया, Forester एग्जाम की जो डील हो चुकी थी इसके बारे में बताया गया। I hope कि ये न्यूज़ आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों, कुछ सुकून और राहत आई होगी कि सीबीआई बहुत अच्छे तरीके से इस केस को जो है फॉलो कर रहा है और इसकी जड़ें जो है वो खोद रहा है। We hope कि कुछ अच्छा ही सामने आया आए और कैंडिडेट्स जो पूरे union territory of Jammu and Kashmir के हैं और जो लिंक करते हैं अपने आप को jkssb के साथ, उनको राहत भरी न्यूज़ आगे भी मिले। आप बने रहिएगा इस चैनल के साथ, इसी तरह से आगे भी न्यूज़, आगे भी अपडेट्स आपको इसी तरह से मिलते जाएंगे इन डिटेल। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जाना और इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करना, सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करना ना भूलना। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट में अपना फीडबैक भी देना। Thank you so much once again for watching this video on Awaken Brains. All the best and God bless you all.